नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel army and Sarkari Tayari में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC GD में आपको कितने क्वेश्चन एग्जाम में बना करके आने हैं ताकि आप जो है कम से कम एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर पाएँ। और साथ ही साथ हम यहाँ पर देखेंगे कि इस बार जो है आपका कट ऑफ कितना जाएगा, कितना आपको यहाँ पर क्वेश्चन करके आना है। हर एक राज्य, हर एक जितने भी बच्चे हैं सभी को ये बेनिफिशियल होने वाला है, तो आप इस वीडियो में बने रहें। उससे पहले चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, घंटी को दबाएं। व्हाट्सएप Telegram ग्रुप का लिंक DESCRIPTION में है। SSC GD भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी तैयारी चक्षु पब्लिकेशन की बुक से कर सकते हैं। ये जो बुक है नवीनतम पाठ्यक्रम के ऊपर आधारित है। इस बुक में आपको यहाँ पर 3300 बहुविकल्प प्रश्न, 9 सॉल्व पेपर, 20 प्रैक्टिस सेट आपको यहाँ पर मिल जाता है। इस बुक की सबसे अच्छी बात यह है कि क्योंकि ये न्यू पैटर्न के ऊपर आधारित है तो इसमें आपको जितने भी क्वेश्चंस मिलेंगे वो सारे के सारे लेटेस्ट पैटर्न पर होंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चंस मिलेंगे जिससे आप अपनी तैयारी को और चार चाँद लगा सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यहाँ पर प्रैक्टिस सेट भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन है सभी के डिटेल्ड वाइज आपको आंसर भी इसी के अंदर मिल जाएगा। तो आप अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो लिंक मैंने DESCRIPTION में दिया है। वहीं यहाँ पर इनकी स्टडी गाइड भी बुक आपको देखने को मिलेगी, सारा का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए हम यहाँ पर अपने मेन टॉपिक की ओर बढ़ते हैं और जानते हैं SSC GD का एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना हो सकता है 2023 वाले जो एग्जामिनेशन होने वाली है उसके अंदर, क्योंकि यहाँ पर जो है बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है। इस बार आपको पता है कि क्वेश्चन का पैटर्न भी बदल चुका है। टोटल 80 क्वेश्चन जो है आपको अपने एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा और इस 80 क्वेश्चन को आपको करना होगा। और हर एक क्वेश्चन का जो नंबर है वो दो नंबर है, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए आपको दो नंबर यहाँ पर दिया जाएगा। लेकिन इस बार कंपटीशन काफ़ी कम होने वाला, जैसे कि आपको पता चल ही चुका है कि चौवन लाख बच्चों ने सिर्फ यहाँ पर फॉर्म को फिलअप किया है और पैंतालीस हज़ार कह सकते हैं यहाँ पर वैकेंसी जो है निकल करके आई है। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आप यहाँ पर जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी या फिर एसटी कैटेगरी में है तो आपको कितने क्वेश्चन वहाँ पर अटेम्प्ट करके आने कम से कम, जिससे आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाए। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो टोटल 80 प्रश्न का यहाँ पर जो है आपको मिलेगा। इसमें अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप कम से कम 60 क्वेश्चन बना करके आएँगे तो आपका सिलेक्शन पक्का रहेगा, आपको कोई भी वहाँ पर छांट नहीं सकता। वहीं अगर आप ओबीसी यानी कि ओबीसी से आते हैं तो आपको 58 क्वेश्चन जो है कम से कम वहाँ पर टच करके बना करके आना होगा ताकि आपको 100% सफलता मिले। वहीं यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के लिए 55 क्वेश्चन है कम से कम बनाना होगा। एससी है अगर आप तो 52 क्वेश्चन मिनिमम बना करके आना है और एसटी कैटेगरी है तो मिनिमम 50 क्वेश्चन आपको बना करके ही आना है। अगर आप इतना बना करके आते हो, अगर आप इन कैटेगरी में से है तो आपका सिलेक्शन 100% सुनिश्चित है, आपको सिलेक्शन से एग्जामिनेशन के अंदर कोई नहीं रोक सकता। लेकिन यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि अगर इसको हम मल्टीप्लाई करें दो नंबर से, क्योंकि हर एक क्वेश्चन का नंबर दो है, तो जनरल का 120 हो जाएगा। वहीं यहाँ पर जो ओबीसी है उनका एक सौ छब्बीस के लगभग पहुंच जाए, एक सौ सोलह के लगभग पहुंच जाएगा। तो इसी टाइप से यहाँ पर जो है एसटी का सौ पहुंच जाएगा। लेकिन कुछ वीडियो में मैंने आपको बताया है कि आपका जो कट ऑफ है वो बहुत कम जाएगा, किसी में अस्सी, किसी में आपको यहाँ पर जो है नब्बे, किसी में सौ भी आपको देखने को मिलेगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए हर एक राज्य का यहाँ पर कट ऑफ अलग होता है। ये जो मैंने चीज़ें बताई है, अगर आप कम से कम आठ महीने, नौ महीने या फिर एक साल से अगर आपने तैयारी कर रखी है SSC GD की, तो आपको इतना क्वेश्चन करके आना ही है, क्योंकि ये जो है आपका यहाँ पर एक साल का सवाल यहाँ पर बनता है। और ये सेफ स्कोर है, क्योंकि अलग-अलग राज्यों में कहीं पर हाई कट ऑफ है, कहीं पे बहुत लो कट ऑफ है, तो कहीं पे 40-50 नंबर पे भी सिलेक्शन हो जाता है। ये आपको पता ही होगा, आपने देखा होगा लास्ट ईयर भी ऐसा हुआ है। तो वो अलग चीज़ है। ये मैं आपको पूरा ऑल ओवर इंडिया का एक बार करके बता रहा हूँ। जो यहाँ पर बच्चे एक साल से तैयारी करके रखें उनके लिए ये स्पेशली है कि आपको कम से कम इतना तो करके आना ही है अगर आपने एक साल मेहनत की है तो। लेकिन अगर आप यहाँ पर तैयारी कम समय में किए हैं और अगर आप यहाँ पर आ, कह सकते हैं उन राज्यों में आते हैं जिनका कट ऑफ कम भी है, तो उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ, आप उसे भी देख सकते हैं कहाँ कहाँ कट ऑफ कम जाता है, कहाँ पर कट ऑफ ज़्यादा जाता है, किन किन राज्यों में। तो ये सब चीज़ें जो है आपको समझ में आ चुकी होगी। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। व्हाट्सएप Telegram Group का लिंक DESCRIPTION में है। जय हिंद।